असलाम अलेकुम वेलकम बैक टो मैं चैनल फोट किचिन नाटिटो मैं हूं में रुकईया और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत जबरदस्त और ला-जवाब सी अईबीन बिर्यानी बहुत ही डिलिशिस होती आप इसी बस जरूर ट्राइक किजिए कमें सेक्शन बताएं आप आप लोगों को बहुत पसंद आएगी तो जादर दिना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने रान ली थी बकरी की रान और उसके दो पीसी कर दिये हैं और उसके अंदर मैंने चूड़ी से जो है वो कर्स लगा दिये हैं गोश्त में जिसे जब मैं मसाले को म अंदर तक उसका फ्लेवर रहे मसालों का यह देखे बहुत साइकर्स लगा दिये हैं चार टेबले स्पून जितना मैंने लिया है कच्छे पपीती का पेस्ट और 400 ग्राम मैंने दही ली है दही का पानी नी चोड़ दिया था और यह बिलकुल अच्छे से पानी इसका निकल और यह देखे टेबले स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक टी स्पून काली मिर्च, दो टीस्पून नमाक, दो टेबले स्पून जितना अधरक लास्ट उन का पेस्ट और एक मीडियूम साइस की प्यास को पीस के पेस्ट बना लिया है चार निम्बू का रस्लिया है और यहां पर हमने लिया है ताटरी आदा चमच अदर लिया है ताटरी आपको किसी भी के दुकान पर मिल जाएगी इस से गोष्ट जो है बहुत जादा टेंडर हो जाता है झाला जमी टाटरी के मैंने करते हैं बहुत ज़ादा सौ। जाता है तो आप इसमें जरूर डालाइए क्योंकि के ज़ू रान होती है वह इतनी असानी से नहीं पकती है इस पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स करके बहुत अच्छी तरीके से पेस्ट बना देंगे इसका यह देखिए बहुत अच्छी तरीके से पेस्ट पंचुका है मिल गए हैं सारे मसाले अब हम इसको रान पर लगा देंगे ये देखिए अब हम रान पर अच्छी तरीके से मसाले को लगा देंगे चमज से लगाईए हाथ से लगाईए लेकिन जो उसके कड्स हैं उसकी अंदर अच्छी तरीके से मसाला जाना चाहिए क्योंकि जब हम इसे ओवरनाइट मेरिनेट करेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से अंदर तक मसाले इसके जाएंगे और बहुत ही लाजवाब से रान बनेगी बिरियानी बना रहे हैं हम तो बिल्कुल अरेबियन स्टाइल में बनाएंगे ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से लगा देना है मसाले को यह वर न हम को क्या करेंगे स्टीण हो निया तो सब चीन करेंगे यहां प्र मैं आपने पानी डाल दिया देर सारा आदी ठोड़ा सा कम उसके पर मैं एंड ilas को दिया है यह देखिए अब हम इसी के ओपर रान कर तुकड़ा रग देंगे मेरे पापा मेरी हैल्प कर रहे हैं कि तो यह में ने एक रान को दो चुकड़ा में कर दिया था यह देखे और उसके बाद सारी तरफ हमने आटी की लेयर लगा दी है क्योंकि हमें प्लेट को उसके उपर चिपका देना है तो एक जगा देखे मैंने एक निशान छोड़ा दूसरी जगा थोड़ा से छोड़ा है जिसे हवा थोड़ी सी बहार आए और उसके बाद में तरह के से पैक कर देना है से और इसके ओपर थोड़ा हैवी सा वेट देना है तीन घंटे तक मीडियम टू लो फ्लेंप में पकाना थीन घंटे तक और अब मैं इसे खोल रही हूँ तीन घंटे हो चुके हैं यह देखिए बहुत एहतियात के साथ खोलना है और अभी यह सरिफ स्टीम हुआ है मैं इसको रोस्ट भी करेंगे और अरेवियन लोग स्टीम रोस्ट करके इस बिर्यानी को बनाते हैं यह देखिए गोश्ट बहुत अच्छी तरह से गल चुका है अंदर तक मसाला बिलकुल लग चुका है बहुत ही जादा अच्छी खुश्बू आ रहे हैं इसके अंदर जो मसाले का जो अरोमा था वह बहुत ही जादा प्लेट हटने के बाद आ रहा है और यह देखिए अच्छी तरीके से सॉफ्ट और टेंडर हो चुका है घॉष्ट कि इसमें हडी चोड़ दी है यह देखिए बहुत ही जबरदस तरीके से गल चुका है यहां पर मैंने बगोना लिया है उसमें ऑईल गरम कर दिया है कि कि भी में जो हमारी बियानी है उसका चावा लम बना र अच्छी तरीके से भून लोंगी उसके बाद मैंने तीन मिडियूम सैस की प्यास को बारी काट लिया था उसको भी मैंने इसमें एड कर दिया है कि इससे भी अच्छी तरीके से भून लेंगे प्यास को भी अच्छी तरीके से भूनने के बाद मैं इसके अंदर शिम्ला मिर्च डाल दोंगी तो मैं इसमें तीन रंग की शिम्ला मिर्च डालोंगी हरी पीली लाल ने आधी आधी शिम्ला मिर्च ली थी एक शिम्ला मिर्च पूरी ने आधी आधी तीनों शिम्ला और फ़र हलका सच लाने के बाद मैं समें एक मेडियम साइlle का गाजर ता डाल अचे consistency त में घड़न तामाटर सीह बारस स्कैमाटर कॉचे साव वह भी डाल दोंगे इसके अंदर और फिर इसे भून लोगी आज़ा है कि यह देखिए तुमाटर सारे मसाले ही ठमाटर और शिम्ला मिर्च वगयरा सब कुछ भून चुका था तो घमने मयरिनेशन से बचा हुआ जो नि उसमें बचा वह मसाला था वह हम वेस्टनी करेंगे इसी कींदर डाल देंगे और इसे भी भून लोंगी पांच मिनट के लिए और सबने हम क्या करेंगे मैं ने देड़ किलो बास्मती चावल दो घंटे के में भीगा दिया था उसके बाद मैं इसमें मटन स्टॉप डालोंगी जिसमें हमने मटन को रान को जो रोस्ट किया था उसी बगोने में जो पानी बना स्टॉप जासा जो बना क्योंकि मसाले जितने भी थे जो भी गोश्ट तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि हमने रानपुरी थी तो जो नली थी वह भी इसके इंदर गई क्योंकि तीन घंडे ताम ने पकाया था तो इसको स्टॉप बन चुका था मतन स्टॉप वहीं स्टॉप हमें चावल में डालना है जिसे इसका टेस्ट और जबरदस्ता है बहुत ही लाजवाब आए यह देखे क्योंकि हमें कोई भी चीज वेस्ट नहीं करनी है और यह बहुत ही बहतरी सा मतन स्टॉप बन गया था अब चावल को नॉर्मल सा पका लेंगे सॉफ्ट गलने तक यहां पर मैंने एक तवा लिया है फ्लैक तवा उसके यह देखे क्योंकि अच्छी तरह से पक चुका है और उसके बाद उपर से हमें रोस्ट करना है अंदर से तो बिल्कुल टेंडर है बहुत ही लाजवाब गोश्ट पर बिल्कुल हटने लगा है हड़ी से बस हमें से रोस्ट करना है और दूसरी तरफ में चावल को विल्कु आम तरीके से पाने डालने के वद आपको चावल विल्कुल सॉफ्ट अच्छी तरीके से पका लेना है क्योंकि इस रान को रखने के बद हम फिर उसे दम नहीं देंगे हम पूरा उसे पका देंगे चावल को और उसके अदस मिनट के लिए बस हम इसे रोस्ट कर लेंगे अलस्थ यह तरीके से सियल में बन रही है अगर अप रहा है तो में धेख़िए और यह बिल्कुल Arabian style में बन रहा है तो बिल्कुल इतना ही से हम रोस्ट करें क्योंकि अर्भी लोग जादा नहीं पकाते हैं जादा रोस्ट नहीं करते हैं जैसे हम इंडियन्स या पाकिस्तानी लोग खाते हैं उस तरीके से नहीं करते हैं और यह देखिए चावल के उपर मैंने रान का एक टीस रख दिया है और बहुती डिलेशिस बहुत लाजवाब बना है खुश्बू भी बहुती जबरदस्त है और यह देखिए मैं आपको दिखाती हूं कितने अच्छी तरीके से गल चुका है यह देखिए हलका समयने बस इस किया और गोश्ट का जो पीस है वो बिल्कुल गिर गया मतलब बहुत ही टेंडर बन चुका है आप ज़रू ट्राइक करना बिल्कुल ना भूलें डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रू चेक कर लेजिए अगली रस्मी मिलते हैं जब तक के लिए अलाहाफिज आई होप आपको कोई वीडियो पसंद आई होगी